Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका vksphysicsacademy में। आज का हमारा टॉपिक है reciprocal lattice vector, जिसे व्युत्क्रम जालक सदिश कहते हैं। ये टॉपिक जो है वो सॉलिड स्टेट का बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो जालक से संबंधित है, क्रिस्टल स्ट्रक्चर से संबंधित है और मिलर इंडिकेट्स से संबंधित जो टॉपिक्स हैं। बीएससी थर्ड ईयर्स के अंदर सॉलिड स्टेट जो बुक लगती है प्रत्येक यूनिवर्सिटी के लिए, ये टॉपिक काफी इंपॉर्टेंस रखता है। अगर आप हमारे सॉलिड स्टेट से संबंधित टॉपिक्स और देखना चाहते हैं तो ऊपर राइट साइड में आई बटन पे क्लिक करें और सजेस्टेड वीडियो में आपको मिल जाएंगे, या चैनल की प्लेलिस्ट में जाके और सॉलिड स्टेट physics के अंदर आप उनको देख सकते हैं। brillion zones जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, उनको पढ़ने के लिए, उनके बारे में समझने के लिए हमें reciprocal lattice के बारे में जानना आवश्यक है। तो हम पहले reciprocal lattice पढ़ते हैं, उसके बाद में हम brillion zones पढ़ेंगे। तो देखिए डेफिनेशन इसकी क्या है कि ऐसा सदिश, ऐसा वेक्टर जिसका परिमाण जालक तलों के मध्य दूरी का व्युत्क्रम, जो जालक तलों के मध्य दूरी होती है डी, जो हमारी हमने पहले इन पे वीडियोस बना दिए हैं तो आप उसमें देख सकते हैं, दूरी का व्युत्क्रम तथा दिशा, इसकी जो डायरेक्शन है उस तल यानी h,k,l जो प्लेन है आपका, उसके अभिलंबवत हो, उसे हम व्युत्क्रम जालक सदिश कहते हैं। और इसे डिनोट किया जाता है एक संकेत से, जिसे कहते हैं सिग्मा vector h,k,l। h,k,l यहां पर मिलर इंडिकेट्स हैं और जिनको हम पहले इनकी वीडियो हम बना चुके हैं। इसके साथ साथ reciprocal lattice जो है वो प्लेन के बीच में जो इंटरप्लेनर स्पेसिंग होती है उनके बारे में भी जानकारी देता है। तो ये इसका यहाँ पे एक संकेत हो जाता है, यानी इसको हम इस प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं, sigma star h k l equal to one upon D h k l, यानी एच के एल जो प्लेन है उनकी interspacing, जो उन इंटरप्लेनिंग जो स्पेसिंग है, जालक तलों के मध्य दूरी डी है वो, और डॉट एन कैप यानी उसका unit vector one upon D h k l के बराबर होता है सिग्मा एच के एल। अब हम इसे कुछ अलग-अलग कंडीशंस के अंदर इसका वैल्यूज ज्ञात करेंगे। सिग्मा स्टार एच के एल की वैल्यू हम ज्ञात करेंगे अलग-अलग जालक सदिश के मध्य, जैसे A vector, B vector, C vector, X अक्ष के अनुदिश, वाई अक्ष के अनुदिश और जेड अक्ष के अनुदिश जो जालक सदिश होते हैं उनकी फॉर्म में इस reciprocal lattice की जानकारी हम प्राप्त करेंगे।
तो इसके लिए हमें आवश्यकता होगी एक मोनोक्लिकल, मोनोक्लिनिक क्रिस्टल जो होता है उसकी यूनिट सेल की। तो हमने एक मोनोक्लिनिक क्रिस्टल की यूनिट सेल बनाई है, जो यूनिट सेल में ये प्रॉपर्टीज अपनी लागू हैं कि alpha is equal to gamma is equal to 90 degree है और बीटा जो है वो 90 डिग्री नहीं है और कोई भी भुजाएँ बराबर नहीं है। इन पे भी हमने वीडियो बना दी है, तो आप प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो ये हमारे पास एक स्ट्रक्चर है जिसमें जेड एक्स के अनुदिश कहें या इसे आप एक्स कह लें, जो भी आप कहना चाहें, ए वेक्टर है। यहाँ पर ये बी वेक्टर को डिनोट करता है और ये भुजा जो है वो सी वेक्टर को डिनोट करती है। और इस प्लेन हमने यहाँ पे एक प्लेन लिया है h k l, जिसकी हाइट जो है वो डी वन जीरो जीरो के बराबर है। एक्स अक्ष पे अगर इसको आप एक्स अक्ष मानते हैं तो कोऑर्डिनेट में एक्स वाई जेड हम जब लिखते हैं तो इस पे हम अगर प्लेन की हाइट ले रहे हैं तो मूल बिंदु से ये जो दूरी है, डिस्टेंस है, वो वन है और दोनों बाकी तलों के ये समांतर होगा, इसलिए ये इनको नहीं काटता। तो ये मिलर इंडिकेट के हिसाब से डिनोट आते हैं और मिलर इंडिकेट भी हम वीडियो में बता चुके हैं, प्रीवियस वीडियो हम पहले बना चुके हैं। तो डी वन जीरो जीरो ये इसकी डिस्टेंस आ जाएगी, इसकी हाइट आ जाएगी। तो अब मान लेते हैं कि माना A vector B vector C vector जो सामान्य जालक सदिश हैं उसके अभाज्य जालक सदिश हैं, सामान्य lattice के, नॉर्मल lattice के अभाज्य जालक सदिश हैं। और इस डायग्राम के हिसाब से हम देखें तो यूनिट सेल जो है उसका आधार कौन बना रहा है, आधार बी वेक्टर और सी वेक्टर मिलके इसका बेस बना रहे हैं और इसकी जो हाइट है वो बना रहा है डी वन जीरो जीरो। तो इस यूनिट सेल का वॉल्यूम अगर हम निकालना चाहते हैं, आयतन अगर हम निकालना चाहते हैं, तो वॉल्यूम होता है एरिया इंटू हाइट। वैसे वॉल्यूम होता है लंबाई इंटू चौड़ाई इंटू ऊंचाई, लेकिन जब हमारे पास एरिया हो और कोई एक भुजा हो तो हम एरिया इंटू हाइट से भी हम वॉल्यूम निकाल सकते हैं। तो एरिया जो है वो लंबाई इंटू चौड़ाई के हिसाब से B vector cross C vector होगा और इंटू में हाइट जो है वो डी वन जीरो जीरो है। यहाँ से हम पक्षांतरण करेंगे क्योंकि हमें वैल्यू ज्ञात करनी है one upon D one zero zero की, जिससे हमें सिग्मा की वैल्यू मिलेगी जो हमारा reciprocal lattice होता है। तो यहाँ से one upon D zero D one zero zero बराबर B vector cross C vector upon में आ जाएगा वी, और डॉट मैं यहाँ लगा देता हूं एन कैप, जो कि इसकी डायरेक्शन को बताएगा। एन कैप एक यूनिट वेक्टर है। और जब हमारे पास तीन जालक सदिश होते हैं A vector B vector C vector किसी यूनिट सेल में, तो उस यूनिट सेल का जो वॉल्यूम होता है वो A vector dot B cross C होता है।
V बराबर A vector dot B cross C होता है। तो ये हमारे पास वैल्यू आ जाएगी सिग्मा वेक्टर वन ज़ीरो ज़ीरो की। तो ये आ गया सिग्मा वेक्टर वन ज़ीरो ज़ीरो। इसको हम ए स्टार से भी डिनोट कर सकते हैं, बराबर B vector cross C vector upon A vector dot B cross C, equation number first. Similarly बिल्कुल इसी प्रकार से हम बी स्टार की वैल्यू ज्ञात कर सकते हैं, सी स्टार की वैल्यू ज्ञात कर सकते हैं और इनको normal A vector B vector और सी के साथ इंटरलेट करके हम इनकी अलग अलग वैल्यू reciprocal lattice की निकालते हैं। तो ए स्टार की वैल्यू आ जाएगी सिग्मा वन ज़ीरो ज़ीरो बराबर B vector cross C vector upon A vector dot B cross C, equation number first. बिल्कुल इसी प्रकार से बी स्टार जो है वो होगा one upon D zero one zero dot n cap बराबर सिग्मा ज़ीरो वन ज़ीरो बराबर, और यहाँ पर B star B vector cross C vector की जगह C vector cross A vector आ जाएगा इक्वेशन नंबर दो, और सी स्टार जो है वो आ जाएगा one upon D zero zero one dot n cap या sigma zero zero one is equal to A vector cross B vector upon A vector dot B cross C, equation number तीन। अब अगर हमें ये डी ज़ीरो वन ज़ीरो या डी ज़ीरो ज़ीरो वन अगर दिखाना हो तो हमें इस डायग्राम को बदलना होगा, लेकिन हम सिर्फ एक निकाल के और सिमिलरली इसी प्रकार से इनका लिख सकते हैं। अब हमें इसकी वैल्यूज ज्ञात करने के लिए कुछ प्रॉपर्टियों का यूज करना पड़ेगा कि A star dot B vector, अगर आप ए स्टार की वैल्यू के साथ बी वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो उसकी वैल्यू जीरो आती है, या अगर आप ए स्टार के साथ सी वेक्टर की डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो उसकी वैल्यू भी जीरो आती है, क्योंकि ए स्टार जो है वो बी वेक्टर और सी वेक्टर के परपेंडिकुलर होता है, लंबवत होता है। जिस प्रकार से I cap dot J cap की वैल्यू जीरो होती है और I dot I, J dot J और के डॉट के की वैल्यू एक होती है, बिल्कुल इसी टर्म में A star dot A star, B star dot B star या C star dot C star की वैल्यू हमारे पास एक आएँगी और इसके अपोजिट एक का दूसरे के साथ जो है वो वैल्यूज इनकी जीरो आती हैं। तो A star dot A star बराबर B star dot B star बराबर C star dot C star आएगा वन। तो हमारे पास ये तीन इक्वेशन जो आई थी, ये तीन इक्वेशन reciprocal lattice की इक्वेशन है जो ए स्टार, बी स्टार और सी स्टार में है, जिसे आप ए स्टार बराबर सिग्मा वन ज़ीरो ज़ीरो से भी डिनोट कर सकते हैं, बी स्टार बराबर सिग्मा ज़ीरो वन ज़ीरो से भी डिनोट कर सकते हैं और सी स्टार बराबर सिग्मा ज़ीरो ज़ीरो वन से भी डिनोट कर सकते हैं। अगर आपके पास आता है टू ए स्टार तो आप इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं टू सिग्मा वन ज़ीरो ज़ीरो या सिग्मा टू ज़ीरो ज़ीरो। अगर आता है थ्री ए स्टार तो सिग्मा थ्री ज़ीरो ज़ीरो इस प्रकार से भी लिख सकते हैं।
इनके आधार पर हम reciprocal lattice का एक स्थानांतरण सदिश बनाते हैं। इसकी इक्वेशन को हम brillion zones में यूज करेंगे। तो अब हमने जो समीकरण बनाई थी एक दो तीन ए स्टार बी स्टार और सी स्टार में, वो इक्वेशन क्या कहती हैं कि कोई भी क्रिस्टल जो है वो सामान्य जालक जो है उसके साथ और अपना reciprocal lattice जो है उसके साथ एसोसिएट हमेशा ही होती है। अगर हमें किसी reciprocal lattice point H K L तक पहुंचना हो तो हमें ए स्टार के साथ एच यूनिट, बी स्टार के साथ के यूनिट और सी स्टार के साथ एल यूनिट्स तक चलना होगा, तब हमें वो lattice पॉइंट प्राप्त होगा। तो इस कंडीशन में हम उसको किस प्रकार से लिख सकते हैं mathematically? Sigma star H K L को हम निम्न प्रकार से लिख सकते हैं। Sigma star H K L is equal to H A star vector plus K B star vector plus L C star vector. इसको और ज्यादा मैथमेटिकल तरीके से हम एक संकेत जी स्टार से डिनोट कर देते हैं। तो ये आता है आपका reciprocal lattice, जिसमें एच के एल जो है वो आपके मिलर इंडिकेट्स होते हैं किसी lattice के, और A star B star C star जो है उन्हें हम कहते हैं reciprocal lattice vector.